Mahabharat जंग का आगाज युद्ध क्षेत्र में नहीं, बल्कि उस कक्ष में हुआ था, जहां पांडवों और कौरवों के बीच जुआ खेला जा रहा था। उसी कक्ष में पांडव अपनी मर्यादा यानी द्रौपदी को हार चुके थे। जुए में हारने के बाद उसकी शर्तों के अनुसार सम्राट युधिष्ठिर अपने भाइयों और पत्नी द्रौपदी के साथ बारह वर्ष का वनवास का समय बिता रहे थे। एक बार उन्होंने हस्तिनापुर से कुछ ही दूर एक जंगल में अपनी कुटिया बनाई। सभी भाई जंगल में लकड़ी लाने, भोजन आदि की व्यवस्था करने और शस्त्रों का अभ्यास करने में व्यस्त रहते थे। बाकी के समय में वह साधु संतों के साथ धर्म चर्चा किया करते थे, लेकिन किसी तरह वह अपना कर्तव्य निभा रहे थे। जब दुर्योधन को समाचार मिला कि पांडव पास के ही वन में रह रहे हैं तो वह उनका उपहास उड़ाने और उनकी दुर्दशा का आनंद लेने के लिए वन जाने के लिए तैयार हो गए। दुर्योधन ने धृतराष्ट्र से यह कहकर अनुमति ले ली कि वह अखेट के लिए वन में जा रहे हैं। उसके साथ थोड़े से सैनिक, कुछ भाई और कर्ण भी था। पांडवों की कुटिया से कुछ ही दूरी पर एक सरोवर था। दुर्योधन ने पहले वहां स्नान करने और खान पान करने का निश्चय किया। जब वह उस सरोवर के पास पहुंचा तो कुछ पहरेदारों ने उसे रोक दिया। उन्होंने बताया कि सरोवर में इस समय गंधर्वों के राजा चित्रसेन की रानियां और परिजन स्नान कर रहे हैं, इसलिए कुछ समय तक वहां किसी को जाने की अनुमति नहीं है। यह सुनकर दुर्योधन का अहंकार जाग उठा और वह बोला, मैं हस्तिनापुर का सम्राट हूँ, यह सारा जंगल ही मेरा है, मुझे वहां जाने से भला कौन रोक सकता है। लेकिन गंधर्व ना माने तब दुर्योधन युद्ध करने को तैयार हो गया। उस समय युद्ध में चित्रसेन गंधर्व की सेना ने दुर्योधन की सेना को मार भगाया। कर्ण जैसा वीर अपनी जान बचाकर भाग गया और दुर्योधन को चित्रसेन ने पकड़कर बांध लिया। दुर्योधन के कुछ भागे हुए सैनिकों ने पांडवों को जाकर कहा और दुर्योधन के पकड़े जाने का समाचार दिया। युधिष्ठिर यह समाचार पाकर चिंतित हो गए। भीम और अर्जुन ने तो कहा अच्छा हुआ, दुर्योधन हमारा मजाक उड़ाने आया था, उसे अच्छा दंड मिला है। लेकिन युधिष्ठिर ने कहा, यह अच्छा नहीं हुआ, दुर्योधन हमारा भाई है, भले ही आपसी विवाद के समय वह सौ और हम पांच हैं, लेकिन बाहरी लोगों से विवाद के समय हम एक सौ पांच हैं। तुम दोनों तत्काल जाकर उसको मुक्त करवाओ। चित्रसेन हमारा मित्र है, लेकिन आवश्यकता होने पर उससे युद्ध करने में भी ना घबराना। बड़े भाई का आदेश पाकर भीम और अर्जुन दोनों ही चल दिए। चित्रसेन पांडवों का मित्र था। वह जानता था कि पांडव क्यों वनवास भोग रहे हैं। उसने सोचा था कि दुर्योधन के पकड़े जाने का समाचार सुनकर पांडव बहुत प्रसन्न होंगे, लेकिन भीम और अर्जुन ने उससे जाकर कहा कि दुर्योधन हमारा भाई है, महाराज युधिष्ठिर का यह आदेश है कि तुम उसको तत्काल छोड़ दो, नहीं तो तुम्हें हमारे साथ युद्ध करना पड़ेगा। चित्रसेन पांडवों का बहुत सम्मान करता था। उसने कहा कि वैसे तो दुर्योधन का अपराध ऐसा है कि उसको जीवित छोड़ना गलत होता, लेकिन आपके कहने से मैं उसे मुक्त कर दे रहा हूँ।
दुर्योधन के मुक्त होने पर वह अर्जुन और भीम से आभार प्रकट करने लगा और कहा कि तुम जो चाहो वह मांग सकते हो, फिर चाहे वह कुछ भी क्यों ना हो। लेकिन अर्जुन ने उस समय दुर्योधन से कुछ भी नहीं मांगा और उसे पुनः हस्तिनापुर के लिए विदा किया। दुर्योधन ने अपनी वन यात्रा का कोई समाचार धृतराष्ट्र को नहीं दिया, लेकिन महात्मा विदुर के गुप्तचरों को सारा समाचार ज्ञात हो गया। तब विदुर ने यह समाचार धृतराष्ट्र को दिया। यह सुनकर धृतराष्ट्र बहुत चिंतित हुए और उन्होंने न केवल दुर्योधन को फटकारा, बल्कि आगे से भी आखेट के लिए वन में जाने से रोक लगा दी। इसके बाद जब महाभारत का युद्ध आरंभ हुआ, तब दुर्योधन के कहने पर भीष्म पितामह ने पांच पांडवों को मारने के लिए पांच सोने के तीरों का निर्माण अपने मंत्रों से किया। उन्होंने दुर्योधन से कहा कि कल इन पांच तीरों से वह पांचों पांडवों का अंत कर देंगे और कौरवों को जीत दिला देंगे। भीष्म की यह बात सुनकर दुर्योधन को भीष्म पितामह पर विश्वास नहीं हुआ और दुर्योधन ने भीष्म पितामह से वह पांच तीर ले लिए और कहा कि वह कल सुबह इन तीरों को युद्ध में वापस लौटा देंगे। जब श्री कृष्ण को भीष्म के पांच तीरों के बारे में पता चला तो उन्होंने अर्जुन को वह घटना याद दिलाई जिसमें अर्जुन ने दुर्योधन के प्राण एक गंधर्व से बचाए थे। उस समय दुर्योधन ने कहा था, तुम मुझसे बदले में कोई भी कीमती चीज मांग सकते हो, लेकिन अर्जुन ने उस समय कुछ भी नहीं मांगा था। लेकिन अब श्री कृष्ण की बात मानते हुए अर्जुन ने दुर्योधन के पास जाकर उसे अपना वचन याद दिलाया और उससे वह भीष्म द्वारा दिए गए पांच सोने के तीर मांग लिए। एक क्षत्रिय का वचन रखने के लिए दुर्योधन ने भीष्म के वह पांच सोने के तीर अर्जुन को दे दिए। इस तरह श्री कृष्ण की युक्ति से पांडवों के प्राण बच गए। दुर्योधन यह मान रहा था कि भीष्म इस जैसे पांच तीर और बना लेंगे, लेकिन भीष्म ने ऐसा दोबारा करने से मना कर दिया और कहा कि यह तीर एक खास प्रकार के मंत्र से अभिमंत्रित थे, जिसका कि प्रयोग केवल एक बार ही किया जा सकता था। तो मित्रों, यह था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।